CM Nitish Kumar और हम संयोजक जीतन राम मांझी के बीच जुबानी जंग शुरू हो गई है। जीतन राम मांझी ने एक बार फिर सीएम नीतीश कुमार की भाषा को लेकर हमला बोला है। भीम संसद के दौरान मंत्री रत्नेश सदा को लेकर नीतीश कुमार के संबोधन पर जीतन राम मांझी ने एक्स पर ट्वीट कर निशाना साधा है। उन्होंने सोमवार को लिखा कि गालीबाज नीतीश कुमार जी, आपके हर गाली और बेइज्जती का करारा जवाब मिलेगा। पोस्ट करते हुए मांझी ने वीडियो भी शेयर किया। पहले वो वीडियो देखिए।
रूप में रखा है। आई कहाँ है मंत्री जी? तोरा अभी हम मंत्री बना है जानते नहीं करते, तोरा अभी हम मंत्री बना है जानते नहीं करते। बैठो, तुमको पता नहीं है, वो सबको सरकारी हमने दे दिया है। लोगों के उत्थान के लिए।
जीतन राम मांझी ने लिखा कि नीतीश जी वैसे तो दलितों को तू तड़ाक और गंदी भाषा से ही संबोधित करते रहे हैं, पर कम से कम मंत्री पद की गरिमा का तो ख्याल रखते। मुझे गाली दी तो रत्नेश जी सीएम के पक्ष में खड़े हो गए। देखिए पक्ष लेने का नतीजा। गालीबाज नीतीश कुमार जी, आपके हर गाली और बेइज्जती का करारा जवाब मिलेगा। आपको बता दें कि राजधानी पटना में रविवार को JDU की तरफ से भीम संसद का आयोजन किया गया था। इस कार्यक्रम में सीएम नीतीश कुमार भी पहुंचे थे। सभा संबोधन के दौरान उन्होंने मंत्री रत्नेश सदा की ओर इशारा करते हुए कहा कि तोरा हम मंत्री ना बनाए हैं, जनबे नहीं करते हैं, बैठो। वहीं इसको लेकर जीतन राम मांझी ने एक्स पर सीएम नीतीश कुमार पर कड़ा प्रहार किया है। वहीं कुछ दिन पहले सीएम नीतीश कुमार सदन में चर्चा के दौरान जीतन राम मांझी पर भड़क गए थे। वे सदन में जीतन राम मांझी को लेकर तुम तड़ाक पर आ गए थे। इसको लेकर नीतीश कुमार Bjp सहित विपक्षी पार्टियों के निशाने पर भी आ गए थे।